नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है हिमांशु और स्वागत करता हूं आपका इस नई वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको 808 बेस या फिर सब बेस भी हम उसको बोलते हैं, उसके बारे में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। इस इंफॉर्मेशन की कमी की वजह से मैंने काफ़ी टाइम पहले बहुत ज़्यादा स्ट्रगल किया था, मेरी बेस लाइन थी वो बहुत ही ख़राब आ रही थी। तो आज आपके लिए इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाली है। और वीडियो चालू करने से पहले मैं आप लोगों से कहना चाहता हूं कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ये जो बेल का आइकन है इसे दबा सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर पुराने हो, मेरी वीडियो देखते हो तो लाइक कर सकते हैं वीडियो को और शेयर कीजिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा। और जब आप शेयर करते हो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा तो मेरा मोटिवेशन लेवल नेक्स्ट लेवल होता है और मैं आपके लिए और अच्छी वीडियो लेके आ पाता हूँ। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि 808 बेस या फिर सब बेस हम किसे कहते हैं। दोस्तों बेस में भी लोअर फ्रीक्वेंसी में हम सपोर्ट करने के लिए, जो हमारा ओरिजिनल बेस है उसको सपोर्ट करने के लिए आजकल साइन वेव का मॉडिफाइडेड या sine wave, pure sine wave को लगाने लग गए हैं, तो जिससे हमारे बेस को एक एनर्जी मिलती है। मैं यहाँ पर आपको एक बार ये बेस EQ में दिखाना चाहूँगा। जल्दी से मैं EQ ओपन कर लेता हूँ। तो देखो ये ओपन कर लिया है। जनरली जो हमारे बेस होते हैं वो 100 से देखा जाए तो 70-80 से चालू होकर 200 तक हमारे इस रेंज तक जाते हैं, इतना इसकी जो विड्थ रहती है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, बेस हमारा पुअर हो सकता है और हमको लोअर एंड में यहाँ पर जो एनर्जी है वो प्रॉपर नहीं मिल पाती है। तो आजकल अब इलेक्ट्रॉनिक म्यूजिक में क्या करने लगे हैं, इलेक्ट्रॉनिक म्यूजिक ही नहीं, ये ऑर्केस्ट्रल म्यूजिक में भी होने लग गया है, सभी जगह होने लग गया है। तो अब क्या करते हैं कि बेस को भी लो कट कर देते हैं, जो ओरिजिनल बेस होता है उसको लो कट कर देते हैं 70-80 तक, है ना। और इधर जब लो कट करने के बाद जो ये एरिया बचता है यहाँ पर सब बेस, मतलब जो साइन फ्रीक्वेंसी होती है ना, साइन की लोअर बैंड में जो फ्रीक्वेंसी होती है उसको लगाने लग गए हैं। तो अभी मैं आपको एक सॉन्ग सुना रहा हूँ, एक पैटर्न सुना रहा हूँ, सॉन्ग तो नहीं है वो, तो इसमें मैंने अभी लगाया हुआ है और उसमें गलती भी करी हुई है, तो उस गलती के बारे में अभी डिस्कस करेंगे। तो एक बार मैं प्ले करके आपको सुना देता हूँ। तो अभी वो आपको बेस है वो बिना हेडफोन के नहीं सुनाई देगा, आप एक बार हेडफोन पहन लेना। अब देखो मैं आपको EQ को भी ओपन करके दिखा देता हूँ, इसको मैं डी अटैच कर लेता हूँ, स्क्रीन पर बना रहे तो अभी ये ज़्यादा स्क्रीन पर बना रहने लग गया। तो अभी मैं आपको सोलो करके सुना रहा हूँ अभी जो बेस है उसको, तो आप ध्यान से सुनना। तो आप देख सकते हो ये, ये जो आपको दिख रहा है ना यहाँ पर, इसको मैं रीसेट कर लेता हूँ। ये जो आपको दिख रहा है ये बेस है, आपने हेडफोन लगा रखा होगा तभी आपको क्लियर सुनाई देगा। तो ये जो हमारा ओरिजिनल बेस होता है उसको सपोर्ट मतलब प्रोवाइड करता है। अब भी हमको दिक्कत क्या आती है इस टाइप के बेस में, हम इसका ऑक्टेव सिलेक्शन सही नहीं कर पाते हैं, तो हमारी मिक्सिंग में बहुत प्रॉब्लम आती है। या तो हमारा ये बेस है बहुत ज़्यादा नीचे चला जाता है, या फिर हम बहुत ज़्यादा ऊपर लगा लेते हैं, तो ऐसा भी हो जाता है कि इधर की फ्रिक्वेंसी में मिलने लग जाता है और वो हमारी बेस को, जो बेस जिस काम के लिए हमने वो 808 लगाया है, बेस लगाया है, सब बेस लगाया है, वो वो काम ना करके मिक्स हो रहा है अपने और जो बेस की फ्रिक्वेंसी है उसके साथ, तो बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। पहले मेरे को इसके बारे में इतना ज़्यादा नॉलेज नहीं थी, साल भर पहले की बता रहा हूँ। तो उसके बाद जब मैंने 808 के बारे में, बेस के बारे में स्टडी किया, तो मेरे को पता लगा कि इसकी एक निश्चित फ्रीक्वेंसी होती है और आपको उसी फ्रीक्वेंसी के अंदर इसके नोट प्ले करने पड़ते हैं। और ये तो बात मेरे को पहले से ही पता थी, लेकिन मेरे को ये नहीं पता थी कुछ नोट मेरे ऐसे होते थे जो फ्रीक्वेंसी से नीचे गिर जाते थे। जैसे मैं आपको बताऊं कि जो आपको सब बेस लगाना चाहिए वो आपको लगभग 35 या 40 उसकी लोअर रेंज होनी चाहिए और 80, 90 या 100 तक उसकी मैक्सिमम रेंज होनी चाहिए। अस्सी, अस्सी तक ही मान लो आप, 70 या 80 तक ही मान लो आप, मैक्सिमम रेंज होनी चाहिए। तो ये जो एक और दो पॉइंट आपको दिख रहे हैं ना, इनके बीच में ही आपका सब बेस लगना चाहिए। लेकिन अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि मेरे जो सॉन्ग में मैंने कॉर्ड लगाए हुए हैं उसमें परेशानी क्या आ रही है। कुछ नोट ऐसे आ रहे हैं, ये जो लोअर वाले हैं, ये जो नोट ऐसे आ रहे हैं कि जिससे ये इस रेंज से बाहर निकल ही रही है और वो भी खासकर नीचे जा रही है। तो एक बार मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ, आप ध्यान से देखना। तो ये देखो, ये तो सही आ गया, लेकिन ये है ना ये वाला, तो देखो ये बिल्कुल ही नीचे चला गया और ये वाला सही आ रहा है, है ना, और ये भी फिर नीचे आ गया। तो देखा जाए तो 40 से ऊपर अगर आप रखोगे, अभी ये 40 यहाँ पर है, 40 41 से ऊपर रखोगे, 40 से 80 के बीच में अगर आपका सब बेस आ रहा है तो ये बहुत ही अच्छी कंडीशन होती है, आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं आएगी। अब मेरे साथ भी क्या होता था, मेरा 40 से नीचे चला जाता था, अब नोट ही ऐसा लग रहा है कि वो नीचे ही जाएगा, तो फिर आप क्या कर सकते हैं इसमें। तो दोस्तों इसका बहुत ही सिंपल सॉल्यूशन ये होता है कि सब बेस में अगर आपका इस रेंज से बाहर निकल रहा है नोट, तो आप उसको सेलेक्ट करके ऊपर लगा दीजिए। अभी जैसे हमारे ये दो नोट बाहर निकल रहे थे तो मैंने अभी इसको ऊपर की ओर शिफ्ट कर दिया। अभी हम प्ले करके देखते हैं, तो ये देखो, ये फर्स्ट इधर आ रहा है, सेकंड यहाँ पर आ गया है ना, और थर्ड और फोर्थ, है ना। तो ये देखा जाए तो 80 या 90 के बीच में यहाँ पर आने लग गया है। अभी ये ज़्यादा लो भी नहीं हुआ है, तो अभी हमको क्या इससे फ़ायदा होता है कि हमारी जो किक है उसके लिए 40 से नीचे तक का हिस्सा है ना, वो प्योर किक के लिए चला गया है। और 40 से लेकर 80 या 90 या 100 तक आप देखोगे तो हमारा जो बेस है, सब बेस है, उसके लिए चला गया। और 100 से लेकर 150 या 250 तक आप अपने बेस को प्रोवाइड, जो सब बेस के अलावा जो बेस है उसके लिए जगह प्रोवाइड कर सकते हो। तो आप इस तरीके से एरिया बांट सकते हो। अब आपका सब बेस है वो ना तो किक के साथ झगड़ा करेगा, लोअर जाएगा तो, ना ही अगर अपर रहेगा तो बेस से झगड़ा करेगा। दोस्तों बस ये बहुत ही छोटा सा टिप था जो मैंने सोचा कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। अगर आपको ये बात नहीं पता थी तो आप अभी ही इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा है सब्सक्राइब करना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ना दोस्तों। और मैं मिलूँगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। और एक बात और मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि दोस्तों मैं अपना आइसोटोप ओजोन का बंडल, जिसमें नेक्टार, न्यूट्रॉन और ओजोन और रिले और शायद टोनल बैलेंस, हाँ टोनल बैलेंस, ये सभी शामिल हैं। ये बंडल मैं सेल कर रहा हूँ, जेन्युइन लाइसेंस है, कस्टमर सपोर्ट के साथ मिलके ही मैं आपको वो सेल कर पाऊँगा। तो मतलब आपके पास लाइफ टाइम उसका लाइसेंस आएगा ओरिजिनल। इसकी कॉस्ट है छत्तीस हज़ार पाँच सौ रखी है मैंने, जबकि अगर इसकी ओरिजिनल जो कॉस्ट है वो है six hundred ninety nine dollar. तो मतलब सात सात उनचास पचास साठ हज़ार के रुपये के पचपन हज़ार के बीच का ये है जो आपको मैं छत्तीस हज़ार पाँच सौ में ये बंडल दे रहा हूँ। तो अगर आप परचेज़ करना चाहते हो मुझसे, आपको सस्ता पड़ेगा, तो आप मुझको कांटेक्ट कर सकते हो मेरे ईमेल आईडी पर musician hims at the rate Gmail dot com. ये ईमेल आईडी आपको मेरे इस डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। मेरे इंस्टाग्राम पर मुझको कांटेक्ट कर सकते हो या Facebook पेज पर मेरे को कांटेक्ट कर सकते हो, तो आपको ये सस्ते में मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, अपना ख्याल रखना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.